किलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नज़र किलांचल टाइम्स में नमस्कार आप देख रहा है के लांचल टाइम्स में हूँ ओंकार जा बिहार में त्रीय चुनावी भीगुल बजच चुका है कई चर्मों में मतदान भी हो गया और कई चर्म का मतदान बाकी भी है जहाँ-जहाँ मतदान हो गया है वहाँ पे लोगों ने अपना जिला पारशद और मुख्या भी बना लिया है इसी तरह में चौशा प्रखंड के चौशा पर्समी छेतर में हूँ यहां के बर्तमान जिला पारशद अनिकेट कुमार मेता जी से जानते हैं कि उनका कारेकाल कैसा रहा और जो तरिय चुरुआ का सरवोजप्त है जीनाभ पारसत उनी से जानते हैं ऐसी सर के स्लांचल आसменा आपकई द्वारा क्या क्या काम किया गया होगा सबसे पहले आपके इस पुरी टीम को मैं अभी नंदन करता हूं या आपने सहरी इलाका को छोड़ कर आपके सुदूरी इलाका में खास करके लिए बहुत ही जीला मुख्याले से काफी दूर और बाड एडिया है यहां तक आपने आया पुरी टीम को लेके आया इसके लिए मै आपके पुरी टीम को मैं बढाई देता हूं ननिवा देता हूं और आपके चैनल के माध्यम से मैं अपने जंता को बताना चाहता हूं यह जीला परस्द जो है पंचायती राज में कुछ सदन है और जो सरकार की द्वारा जीला परस्द को जो रासी दिया जाता है उसके सब जगर मेरा बोर्ड लगा और सबसे पहले मैं बताना चाहता हूं कि यह पंचाइती राज में जो है जिला परशद को उतना जो छेत्र के अनुरूप होना चाहिए रासी वह विभाग के माध्यम से नहीं दिया जा रहा है नहीं दिया जाता है और जो भी मिला मैं पूरी मंदारी के साथ सबी पंचायत में कारी किया और वहां के तमाम जो जनता मालिक है लोकतंतर में जनता सरपड़ी है उनका काफी सपोर्ट मिला और मेरा जो पांच साल बीता या बहुत ही मेरे लिए खास करके बहुत अच्छा अन आपने हड मोर पर आपने हमें सपोर्ट किया सहयोग किया इसके लिए मैं दिल से अवार ब्यक्त करता हूं मैं चोसा परकंट के तमाम बुद्धी जीवी इतने भी राजनेतिक दल है सभी का सपोर्ट मिला मुझे आपके द्वारा यहां पर काम क्या क्या किया गया होगा है स सबसे पहले तो चोसा परकंट जो है खास करके यह बाड एडिया आता है और यहां जो है संजोग से कहा जाए कि पंचाइती राज में पास साल का कारी काल रहता है लेकिन करोना काल के कारण हम लोगों को लगवब छे साल मिला इस छे साल में हमने पूरी संघर्ष करके यह ब फसल चती धान का उसके बाद आप फसल क्या करते हैं सबजी का जो चती होता है हर एक साल हम लोग यहां से लेकि पटना तक दोड़ते हैं और तमाम को यहां के जो नागरिक हैं मदाता हैं और सब किसान बंधू हैं सब को लाव दिलाते हैं खास करके फसल चती पूर्ती और जी आर की रासी छेया जाए सरकार के माध्यम से और इस बार भी हम लोग तीन बार पटना गए बहुत सारे पंचायत में बहुत सारे वाड में मिला लेकिन अभी भी कुछ बचा हुआ है जिसके अभी चुनाओ का माहूल चल रहा है लेकिन चुनाओ के बार ठीक फिर हम यहां पर आपके द्वारा कितना रिंग बांध या पूल पुलिया कितना बनवाया गया हुआ है देखिए सर हम लोग को जिला परशद को पहले जो था लभी स्कारिकाल में जो है मनरेगा जो है नहीं था सिर्फ उनली पंचम का रासी था जिए वह भी जिला परशद को 10 पर पंचवर्सी अगर जनता चाहा अगर मुका मिलेगा तो वह भी होगा क्योंकि यह अचार संगीता से कुछ दिन पहले जो है जिला परशद को और पंचाय समित जी को दोनों को जो है मनरेगा में भी योगदाम दिया गया है रासी दिया गया है जैसे कि वहां पे बालिकाओं के लिए पढ़ने के लिए स्कूल नहीं है इस बेवस्था को अगर आप त्रियस्तरिय चुनाओं में फिर दुबारा जिला पार साथ बनके आते हैं तो इस बेवस्था को आप कैसे देखें बहुत सारे ऐसे चोसा परखंड में जो है वालिका के लिए ब्रवस्था है जैसे पर दुर्वस्था कि लिए है उसके बाद हम लोग प्रियास करेंगे कि बहुत कुछ मतलब पांस साल में जो है हम लोगों को सिखने के लिए मिला और बहुत तजुरूबा मिला और हमें जो लगता है अगर जंता चाह मौका देगा तो हम लोग जो हो बहुत सारे दिया मैं आपके पंचायत की जनता आप ही के मुझ से जानना चाहती है अगर इस बार पंचायत की जनता आपको बनाती है जिला पारसाद अपना तो आपके द्वारा क्या क्या काम किया जाएगा इस सत्र में पिछली सत्र में भी मैं वह जो 2017 से ही मैंने मांग उठाता आ रहा हूं और यह चेतर चोसा और आलम नगर को सुरक्षित किया जाए और अगर वह रिंग बांध बन जाता है तो हम लोग सब दिन के लिए बार से सुटकड़ा मिल जाएगा और मेरा मेन फोकस रहेगा रिंग बांध पर ही और बहुत सारे उसमें जो है आगे का प्रोसेस भी हो चु जो है रिंग बांध का भी प्रोफोजल मान्य बिधायक जी के माध्यम से विभाग को गया है उस पे भी लगता है कि अगले सत्र में वह भी कारे धरातल पर उता रहेगा आपके आपके दायरे में आपके चेतर के दायरे में एक पंचायत आता है मोरसंडा जो कटाउट चेत नहीं हुआ है मेरा फोकस है कि मतलब कैसे मौरसंडा पंचायत के अमनी करेलिया को मौरसंडा को बचाया जाए उसमें भी हम लोग पिछले मत जो है हम लोग गय थे मानने विधायक जिसे विभाग सत्रकार के पूर्व मंत्री जी के माध्यम से हम यह जो है उनके संग्यान मे दिये हैं और उनके माध्यम से हुआ जो है अहां भी परवारी मंत्री संजोग से उनके माध्यम से यह कटाव का जो कारी होगा उनके माध्यम से एक समस्या और है आपके पंचायत में उप स्वास्त केंद्र का एक समस्या है कुछ पंचायत में जैसे मौसंडा हो गया और चि ज्यादा से ज्यादा बाहली लेने का आवा सकता है कर्मी बहुत कम है जहां तक मुझे जनकारी है मैंने अपने सदन में जो है खास करके यहां फुलोत मुर्चंडा और चिरोडी के लिए बार-बार मैंने मांग उठाया फुलोत में उपसास्ट के अंदर है और लेकिन वहां डॉक्टर की कमी है डॉक्टर जो है जिला में बहुत कम मात्रा में है कम संख्या में है और जब तक विभाग उचका बाहली नहीं निकालेंगे कर्मी नहीं बढ़ाएंगे तब तक मतलब सब जगह संभब नहीं लेकिन हम लोग अधक प्रियास है जो कि बाड में भी यहां आपका एक नेशनल हावे आता है जिसको 106 नंबर नेशनल हावे कहते हैं इसमें थोड़ा सा सुधार के बारे में आपको इस बताना चाहिए इसमें सर एनेच 106 का जो मांग है या 2016 जब से हम लोग पंचैती राज में जनता ने हमें मुका दिया तब से हम लोग कमीटी बना के बीच बीच में हम लोग अंदोलन करते आ रहे थे और सभाग है हम लोगों का जो बर्सों का सपना है आज साकार हुआ और इस एंडिया सरकार ने इस चैतर के लोगों का जो सपना था इनके पुरवजों का जो सपना था हम लोगों के पुरवजों का जो सपना था वह अब धरातल पे उतरता नजरा रहा है, हम लोग चाहेंगे कि उसमें एक कमीटी बना के उसको गुनवत्ता पुन काम करवा है। आप इस बार फिर चुनावी दोर में हैं, इस बार आप अपने छेव पंचायत की जनता से अपील क्या करना चाहते हैं। बहुत सारे ऐसे काड़ी हैं, जो कि अभी नहीं हुआ है, मेरे नौलेज में नहीं था, और उतना व बिभाग को कावी जनकारी नहीं था, कोन काम कैसे होता है, और कहां से होता है। तो संजोग से कहा जाए कि एक साल या देड़ साल जो बीता लास्ट में, उसमें बहुत सीज का जनकारी हुआ, और बहुत हद तक काम करवाए, आपका फलोत पुर्वी का ज़स्ट बगल में, स्टेंड के बगल में एक पड़ता है, नप्तुलिया, वहां रास्ता नहीं है और अचार संगीता से कुछ दिन पहले उसका जियोटेकिंग करवाए, सरक के लिए, उसके बाद करेलवासा पड़ता है, उसका जियोटेकिंग करवाए, उसके बाद आपको यहां आप जो पंदही जाते हैं, वह फलोत पस्वी का ही वार नमर दस है, और उस बीच में जियोटेकिंग करवाए, उसके बाद रसलपुर धुडिया में जो है, तिलाड़ाई के जस्ट बगल में एक दिम्हा परवत्ता पड़ता है, उस सारे मतलब ग्रामीन का जो अवागमन है, उस ही होके है, वहाँ पुलिया का भी निर्मान होगा, वहाँ टेंडर में चला गय जो है, मात्र एक किलो मिटर का अगर रोड बन जाता है, तो वह साथ आठ किलो मिटर जो भूं के जाता है, वहाँ भी हमारा प्राप्निक्ता है, उस काम पे भी फोकस है, उसका वीजियोटेकिंग में ने करवा दिया है, उसके बाद आपको पहिना पंचायत के और पुरेनी परखंड को जो जोडता है, दुरगापूर पंचायत और पहिना को वह एक सरक है, उसको भी वह भी टेंडर में चला गया है, वह भी काम अगले अचार संगिता समाप्थ होने के बाद जी जी, उसके बाद और गरीब गुर्वा का जो दलित महादलित है, वह सब जो है, जो बहुत सारे ऐसे परिवार हैं, जो कि अभी बिहार सरकार में रहा रहे हैं, रोड पे रहा रहे हैं, वैसे सब परिवार को महीने चिनित किया है, यह अंति मस्टित में, इस साल में, और उसमें बहुत आदमी का जो है, वह परचा के लिए प्रोसेस आगे भी गया है, और खा जमीन परिवार को पाचवाज डिसमिल जमीन दिया जाएगा, उसमें हम लोग का पुरा सयोग है, आपने देखा, आप अपने हमारे चैनल के माध्यम से अपने पंचायत की जनता को बहुत अच्छी बात बताई, और आप यह कहना चाहते हैं, दुबारा अगर पंचायत की जनता आपको जिता के लाती है, आपने जिला पारसत बनाती है, तो आप उनके विस्वास पे खरातों उतरेंगे, जैसे पहले आप काम करते आ रहे थे, वैसे इस बार जो बचीर वे काम है, आप उसको पूरा करेंगे, आपका कहना यह है, जी, जी, क्या नाम है, अश्यू उसमें जो है दोठो कारी बूल गया है यह जो फिलोत पुडवी से धमावती अस्थान से जो है बाबाविसुराथ अस्थान तक जो जाती है मुरसंडा को जोडते हुए वह सरग जो है वहां पुलिया का टेंडर हो चुका है बाबाविसुराथ ठान के ठीक पर्सिम साइड औ और यहां से जो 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 है इसका भी मतलब अस्थिमेट अगर बन गया है और इसमें जो है दोठो पूल है पांच-पाइल का उसके बाद यह मुसंदा पंचायत का ही है सिरीपुर प्रवत्ता उसको भी लगवग आठ किलो मेटर भूं के मतलब मेंडो टाना पड़ता है उसक का वी जियो टेकिन करवा दिया है और जानता अगर दोबारा चाहेगा तो उसमें हम लोग लगजिर के उसमें जल से जल बुक्तवासराब काम करवाएंगे सर्थ क्या नाम है आपका मेरा नाम अनिकेद कुमार मेहता है ऑह को जेख चुनाओचिन क्या है उत्वरा वेक्ट वह दोब है करओं तुर। अ करों कि मैने पिछली बार जो दो चुनाओछ लड़ा था वा काफी मतलब सिर्फ मेरा उमर था उस समय 25 सर और मैंने फर्स्ट बार चुना लड़ा और जितना भी उमिदबार था लगभग सभी अनभवी थे एक से एक दिगज थे लेकिन तमाम जनताओं ने एक रिकाउड काईम की आचोसा परखंड के लिए और जबकि इससे पहले जो भी जिला परसत बनके आये थे वह दो सो चार सो बोट से लेकिन जनता मालिक ने हमें लगभग पांच जर वोटों से जिता के हमको सदन में वेजा इस पर दिया आप चुनावे दोर में हैं और जनता से ही अपील करना चाहते हैं बिलकुल इस बार तो मैंने पांच साल बहु सुच ओप नहीं हुआ उज़ात में धर thorough में दोजे रात में बार बज़े रात में एक बज़े रात में उटके जाना पडता है पंचती करने के लिए और लेकिन पंचतीद का मेरा काम नहीं है लेकिन जनता नहीं मुझे स्वभाग दिया है और मैं चाहता हूं कि ज्यादा स से ज़्यादा में लोगों का भला कराऊं यही मेरा जीवन का लग्ष है फिलाल बने रहे केलाल चन टाइम्स के साथ धन्यवाद सब्सक्राइब कर लो तरहां जरूर दबाना तब हमार वीडियो का नोटिपिकेशन सबसे पहले मिलेगा यहां का देखा थो हम तुन का इकार नहीं जल्दी दबाओ